बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद सलमान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel master coaching centre. आज की जो वीडियो है वो हमारी है chemistry की। chemistry की जो New Book आई थी उसके नोट्स की ये वीडियो बनाई है कि नोट्स आपको किस तरह से क्या प्रोवाइड किए मैंने, नोट्स के बारे में डिस्क्रिप्शन सारी इसमें दी हुई है, आप इसको नोट्स को किस तरह अवेल कर सकते हो, सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में दी। तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा कि इस वीडियो में आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ सकें। सही है, तो ये हमारे पास चैप्टर के नोट्स हैं जो आपके सामने नज़र आ रहे हैं। सही, चैप्टर नंबर वन कंप्लीट हो चुके हैं नोट्स। देखिए क्वालिटी ऑफ नोट्स और क्वांटिटी ऑफ नोट्स, अगर मैं क्वांटिटी अगर आपको दे दूं कि भाई एक साथ बहुत सारे चैप्टर्स के मैं एक हफ्ते में नोट्स बना के, एक महीने के अंदर नोट्स बना के दे दूं, क्योंकि आज की डेट में आप वीडियो देख रहे हो, ये डेट देख लेना, आज जो डेट ट्वेंटी थ्री सितंबर की है, मुश्किल से एक महीना नहीं हुआ बुक को आए, तो हम ये नहीं बोल सकते कि एक महीने में पूरी बुक के नोट्स कंप्लीट हो जाएंगे। टाइम ज़रूर लगता है उसके अंदर, लेकिन प्रॉपर नोट्स बनाने में अच्छे टाइम को, अच्छे टीचर को थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा। काम हमारा यहाँ फास्ट चल रहा है, टीम वर्क कर रही है, लेकिन फिर भी उसमें चीज़ों में टाइम ज़रूर लगेगा। तो Chapter 1 के कंप्लीट हो चुके हैं नोट्स और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक का टारगेट है कि नेक्स्ट सैटरडे तक आपको सेकंड चैप्टर के नोट्स भी मिल जाएँ और हर वीक में एक एक चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे, तो आप लोगों को ईजी हो जाएगा। सही है, तो चैप्टर नंबर वन बहुत बड़ा चैप्टर था, इसको नोट्स बन चुके हैं आपके सामने। देखो कवर पेज है और नोट्स की आप फॉर्मेटिंग और देख सकते हो कि किस तरीके से आपके पास सामने नोट्स आपको मिलेंगे। तो ये नोट्स की फॉर्मेटिंग बहुत अच्छी है। सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि नोट्स के अंदर जो नोट्स की इंटरफेरेंस है, जो नोट्स बनाए हैं, किस तरीके के नोट बनाए, अगर नोट्स देखने में अच्छे होंगे, उसकी फॉर्मेटिंग अच्छी होगी, एडिटिंग अच्छी होगी, तो ही स्टूडेंट को उसको याद करने का दिल करेगा या उससे याद होगा। अगर नोट्स की फॉर्मेटिंग ही मैं अच्छी नहीं रखूँगा, आपसे याद नहीं हो पाएगा, आपको बहुत डिफिकल्ट लगेगा एक आसान सा टॉपिक। तो मुश्किल टॉपिक को भी आसान करना, जैसे मैंने देखो यहाँ पर पॉइंट्स बना दिए, तो पॉइंट्स में याद करना ईजी रह जाता है, मेमोराइज करना ईजी हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने इस नोट्स में रखी है, बहुत ज़्यादा अच्छे से फॉर्मेटिंग की है, काफ़ी टाइम लगा है इसकी फॉर्मेटिंग पे। तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट जो नोट्स इसके बाद के चैप्टर मिलेंगे एज it is इसी फॉर्मेट के ऊपर मिलेंगे। फॉर्मेट में चेंज नहीं करूँगा क्योंकि एक दफ़ा एक फॉर्मेट स्टार्ट हो चुका है तो उसी फॉर्मेट में हमें आगे लेके चलना है, क्योंकि बाद में स्टूडेंट्स को बहुत मुश्किल होगी फॉर्मेट अगर चेंज करूँगा। सही है, तो इस नोट्स के लिए आप क्या कर सकते हो, आप pdf के अंदर लिंक दिया हुआ है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। pdf फॉर्म में प्रॉपर जैसे आपके सामने नज़र आ रहा है बिल्कुल वही चीज़ आपको pdf में डाउनलोड मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। प्रिंट कराना चाहो आप इसको प्रिंट करा सकते हो। अगर आपको इसमें से कोई मुश्किल हो रही है आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। बस प्रिंट के लिए है कि इस ये pdf रीड ओनली व्यू है, तो रीड ओनली व्यू में आपके पास पेपर का जो कलर है वो ग्रे आ रहा है, तो अगर आप अपने घर पे प्रिंटर से प्रिंट करोगे तो आपको कॉस्टली पड़ जाएगा। तो इसलिए अगर आपको ये हार्ड कॉपी से मुझे चाहिए तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मैं आपको हार्ड कॉपी प्रोवाइड करूँगा। सही है, तो ये भी प्रिंटेबल है, आप इसको भी प्रिंट कर सकते हो, लेकिन आपकी इसमें इंक बहुत ज़्यादा यूज़ हो जाएगी क्योंकि ग्रे पेपर है। सही है, तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, इसलिए थोड़ी सी आपको भी एफर्ट करनी है। अगर आपको इसको परचेज़ करना है आप मुझसे कांटेक्ट करो, मैं आपको उसकी हार्ड कॉपी दूँ, बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, तो जिसको भी चाहिए वो मुझसे कॉन्टैक्ट कर ले। सही है, आपके देखो नोट्स के अंदर सारी चीज़ें जितनी भी है पूरी चैप्टर की कंप्लीट सॉल्व दी है। इस चैप्टर के अगर लास्ट में आते हैं तो डिस्क्रिप्टिव सवाल दिए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर दिए हैं, रीजनिंग दी है, वो इसमें आपको नोट्स में पूरे प्रॉपर सॉल्व मिलेंगे। सही है, तो ये देख सकते हो आप पूरे नोट्स की जो फॉर्मेटिंग है। इंशाल्लाह इस चैप्टर की जितनी भी एक्सप्लेनेशन है वो मंडे से आपके पास लेक्चर शुरू हो जाएंगे। हर दिन एक लेक्चर आपका chemistry का अपलोड होगा जिसको आपने देखना है अगर इस चैप्टर को आपने अच्छे से समझना है तो सही। तो ये आपके पास जितने भी क्वेश्चन आंसर्स थे, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स में थे और डिस्क्रिप्टिव सवाल थे, ये सारे डिस्क्रिप्टिव सवाल, ये सारे डिस्क्रिप्टिव में इक्वेशंस थी वो भी आपके सॉल्व हैं। लास्ट में कुछ ऐसे सवाल थे जो डायरेक्ट हमने पीछे डिस्कस कर लिए नोट्स के अंदर, इसलिए मैंने वो यहाँ पर इंक्लूड नहीं किए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दूसरे स्टूडेंट के साथ शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें और दूसरे स्टूडेंट को भी बताएं इस चैनल के बारे में और उनको भी बोलें कि सब्सक्राइब करें अगर वीडियो अच्छी लगे तो। अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगती आप इग्नोर कर सकते हो, लेकिन अगर वीडियो अच्छी लगी है, यहाँ तक आपने देखी है पूरी वीडियो, तो लाजमी आपको अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करें ज़रूर, क्योंकि आगे जितनी भी चैप्टर्स की वीडियो वगैरह आए तो आपको वो मिल सके। सही। तो ये हमारी कंप्लीट chemistry चैप्टर नंबर वन के कंप्लीट नोट्स हैं। इसके अंदर आप कोई गुंजाइश नहीं है कि एक्स्ट्रा नोट्स की या एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत हो। एज अ स्टूडेंट देखो आप खुद नोट्स बैठ के नहीं बना सकते। अगर आप नोट्स बनाने बैठोगे ना तो आपके पास टाइम बहुत ज़ाया होगा, टाइम इस्तेमाल ज़ाया होगा, ज़ाया नहीं होगा। देखो मेहनत कभी भी ज़ाया नहीं जाती, जो चीज़ होगी आपके टाइम कंज्यूम हो जाएगा। आपके पास बहुत सारे दूसरे सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स है, chemistry है, बायोलॉजी है या मैथ्स है, इनकी बुक्स चेंज हुई तो उनमें आपको टाइम देना है। तो आपको बने बनाए नोट जो मिल रहे हैं तो आप उसी से लर्निंग वगैरह करो। कोई चीज़ आपको इसमें से मुश्किल लग रही है तो इसके की पॉइंट्स निकाल लो, इसमें से कम याद करो, क्योंकि मैंने डिटेल रखा है। लर्निंग के वक्त आप इसमें से कम चीज़ें भी याद करोगे। नोट्स बनाने बैठोगे, आपके पास एक सब्जेक्ट नहीं है, आप नोट्स नहीं बना सकते एक साल के अंदर। अगर मैं एज अ टीचर बात करूं, मेरा इतना एक्सपीरियंस है तो मुझे एक महीना लग गया तकरीबन इसको बनाते हुए, बीस दिन पंद्रह दिन सिर्फ एक नोट्स के ऊपर लग गया। तो तजुर्बा कर, आप तजुर्बा नहीं है आपको, आपके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है, आपने इतनी चीज़ें पढ़ी नहीं, तो आप इतने अच्छे नोट्स नहीं बना सकते, आपको बहुत टाइम लग जाएगा और आपका टाइम बहुत ज़्यादा ज़ाया होगा एक ही सब्जेक्ट के ऊपर। तो बेहतर है कि आप इनको नोट्स को यहाँ से यूज़ करो और बाकी जिन सब्जेक्ट पर टाइम देना, मैथ्स की प्रैक्टिस है, बायोलॉजी है, उन पर टाइम देना, उनके रीजनिंग क्वेश्चन और होते हैं उन पर बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्शनल टाइम है, तो उसमें आपने देना ज़रूरी है। सही है। तो यहाँ की वीडियो मैं आज के लिए इतनी ख़त्म करता हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल वीडियो को करने की ज़रूरत नहीं है। चैप्टर की एक्सप्लेनेशन की नेक्स्ट वीडियोस में आपके पास चैप्टर की एक्सप्लेनेशन आएगी और इंशाल्लाह हर वीक का टारगेट है कि एक चैप्टर अपलोड करूँगा मैं। सही है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। मैं आपका टीचर मोहम्मद सलमान आपसे अल्लाह हाफ़िज़ लेता हूँ।